हेलो, मैं एक कैंसर विजेता हूँ, क्योंकि मैंने उस पर विजय पाई है। जी हाँ, मेरा नाम सतिंदर है। मैं Satender Kaur कैंसर फाइटर कहलाती हूँ। एक दिन ऐसे ही टीवी देखते हुए मुझे यहाँ फील हुआ कि मेरे यहाँ पर कोई गांठ है, जिसे मैंने दूसरे दिन जाकर मैंने डॉक्टर को दिखाया और अपना इलाज पूरा करवाया। वो कैंसर गांठ थी, वो पॉजिटिव था। हम लोग बहुत डरे, लेकिन फिर भी हमने अपना पूरा ट्रीटमेंट करवाया और उस पर विजय पाई। आज मैंने, अगर मैंने अच्छी भली चंगी हूँ तो अपनी पूरी फैमिली की सपोर्ट की वजह से। मैं तो ये सोचती हूँ कि हर लेडी को, हर लेडी को एवरी ईयर अपनी स्क्रीनिंग करवानी चाहिए और हर मंथ माहवारी के पाँच छः दिन बाद अपने सेल्फ एग्जामिन करना चाहिए, अपनी ब्रेस्ट की जांच खुद करनी चाहिए। अगर उसमें कुछ भी कुछ भी फ़र्क नज़र आता है, दोनों ब्रेस्ट में फ़र्क आता है या उसकी रंग में फ़र्क आ जाता है या उसकी निप्पल अंदर को जा रही है या कुछ भी ऐसा, तो उसे तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। और जो साल में एक बार स्क्रीनिंग जिसमें ब्लड टेस्ट और अपने मेमोग्राफी आते हैं, वो भी ज़रूर करवानी चाहिए हर लेडीज़ को, ये बहुत ज़रूरी है। और इसी के साथ मैं ये सोचती हूँ कि इंडिया के हर लेडी का जांच करवाना इतना ज़रूरी है, क्योंकि ये बीमारी बहुत बुरी तरह से फैल रही है। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। आप अपनी पूरी जांच करवाएं और स्वस्थ रहें ताकि हम इस कैंसर पर विजय पा सकें। एवरी ईयर आप लोग स्क्रीनिंग करवाएं, डॉक्टर से मिलें, कुछ भी फ़र्क लगता है आप उसकी परवाह करें। अपनी परवाह आपने खुद करनी है और पूरी फैमिली की सपोर्ट के साथ करें। हाँ, आखिर में एक बात कहना चाहती हूँ कि कैंसर से डरे नहीं, इसका समय से इलाज कराएं और अपनी स्क्रीनिंग करवाएं, हॉस्पिटल में जाएं और अपना पूरा इलाज करवाएं। इसमें जांच बेहतर है और समय से इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है। ये कोई छूत की बीमारी नहीं है कि आपके छूने से किसी को हो जाएगी। इसलिए स्वस्थ रहें और अच्छा जीवन यापन करें।